Hello guys, welcome to prithak classes. Guys, जैसा कि आप सब लोगों को मालूम ही है, डेली सुबह मंडे टू मंडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जिसके अंदर इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। तो गाइस, बात करते हैं आज के current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो आपकी आने वाली एग्जाम के लिए और आपके नॉलेज के लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो गाइस, देखते हैं 27 august 2020 के current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। आज का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, फर्स्ट है, सऊदी अरब की सरकार तेल कंपनी सऊदी अरामको ने किस देश के साथ करीब पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का एक करार खत्म करने का फैसला किया है? यह किया गया है चीन के साथ। ऑप्शन बी अपना सही आंसर है। इस समझौते के तहत सऊदी अरामको चीन के साथ मिलकर एक रिफाइनरी पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स बनाने वाली थी, लेकिन कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से सऊदी अरामको की आर्थिक स्थिति खराब है। गाइस, इसी, इसलिए उसने चीन की company China North Industries Group Corporation के साथ फरवरी 2019 में किए गए समझौते को खत्म कर दिया है। बात करेंगे सऊदी अरब के बारे में। सऊदी अरब की राजधानी है वो है रियाद। यहाँ के किंग है वो है सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सहद। करेंसी चलती है यहाँ पे, वो चलती है Saudi riyal. Okay guys, next question देखिए। नेक्स्ट है, पाकिस्तानी सरकार ने किस पूर्व प्रधानमंत्री को भगोड़ा घोषित करके ब्रिटेन सरकार से प्रत्यर्पण की मांग किया है? एक्स्ट्रा, एक्स्ट्राडिशन की मांग की है। ये की है नवाज शरीफ के लिए। ऑप्शन सी अपना सही आंसर है। गाइस, पाकिस्तान ने 3 बार के प्रधानमंत्री रह चुके नवाज शरीफ अपने इलाज के सिलसिले में लंदन में हैं। नवाज शरीफ को पाकिस्तान की कोर्ट ने भ्रष्टाचार के मामले में कैद की सजा सुनाई थी, इसलिए पाकिस्तान सरकार चाहती है कि वो पाकिस्तान लौट आए। गाइस, बात करते हैं पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। प्रधानमंत्री है वो है इमरान खान और राष्ट्रपति है वो है Arif Alvi. Okay guys, next question देखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने किस महाद्वीप, महाद्वीप के जंगली पोलियो से मुक्त होने का ऐलान किया है? यह किया है अफ्रीका के। ऑप्शन डी अपना सही आंसर है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ द्वारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा स्थापित स्वतंत्र संस्थान अफ्रीका रीजनल सर्टिफिकेट आयोग ने अफ्रीकी महाद्वीप के जंगली पोलियो वायरस से मुक्त होने का ऐलान किया है। गाइस, पिछले रिकॉर्ड के अनुसार वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में पोलियो से अफ्रीका के लगभग पिचहत्तर हजार बच्चों को लकवा मार गया था और पोलियो का जो आखिरी मामला है वो 4 साल पहले उत्तरी नाइजीरिया में दर्ज किया गया था।
बात करेंगे डब्ल्यू एच ओ के बारे में। डब्ल्यू एच ओ के जो महानिदेशक हैं वो है टेड्रोस एडहोनम और हेडक्वार्टर है इसका वो है जनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर। और इसकी स्थापना हुई थी डब्ल्यू एच ओ की, वो हुई थी 7 अप्रैल 1948 को। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी ने शगुन गिफ्ट एंड इंश्योरेंस नामक बीमा उत्पाद लॉन्च किया है? ये किया गया है SBI general insurance, option A अपना सही आंसर है। गाइस, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने इस तरह का पहला बीमा उत्पाद लॉन्च किया है जो पर्सनल एक्सीडेंट पॉलिसी का एक अनूठा उपहार है। इस पॉलिसी की खास विशेषता यह है कि इसे किसी को भी उपहार में दिया जा सकता है। इसका पॉलिसी खरीदार से संबंधित होना जरूरी नहीं है। गाइस, पॉलिसी खरीदार अपने उपहार के रूप में परिवार, दोस्तों, अन्य किसी परिवार और यहाँ तक कि घर में काम करने वाले ड्राइवरों, रसोईया आदि किसी को भी दे सकता है। इसके लिए उपहार प्राप्त करने वाले की उम्र 18 साल से पैंसठ साल तक होनी चाहिए। गाइस, इसमें एक साल तक का लाभ उठाया जा सकता है। और बात करेंगे एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के बारे में, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है और अभी एमडी और सीईओ वो है Prakash Chand Kandpal. Okay guys, next question देखिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी बैंक किसानों की साख का आकलन करने के लिए उपग्रह डाटा का उपयोग करेगी? उस बैंक का नाम है आईसीआईसीआई बैंक। ऑप्शन बी अपना राइट आंसर है। गाइस, आईसीआईसीआई बैंक ने किसानों की साख का आकलन करने के लिए उपग्रह डेटा का उपयोग करने का फैसला लिया है और इसी के साथ ही आईसीआईसीआई बैंक अब ऐसी तकनीक का उपयोग करने वाली भारत की पहली बैंक बन रही है। गाइस, इस तकनीक का उपयोग भूमि सिंचाई, भूमि सिंचाई और फसल पैटर्न से संबंधित चीजों को मापने और किसानों के लिए त्वरित उधार त्वरित उधार निर्णय लेने के लिए जनसांख्यिकीय और वित्तीय मापदंडों के संयोजन में किया जाएगा। बात करेंगे आईसीआईसीआई बैंक के बारे में, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। एमडी और सीईओ वो है संदीप बख्शी और टैगलाइन है वो आईसीआईसीआई बैंक की, वो है हम है ना ख्याल आपका। ओके गाइस, नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सा राज्य मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में सबसे ऊपर रहा है? उस राज्य का नाम है तमिलनाडु। गाइस, वित्त मंत्रालय द्वारा राज्यसभा में प्रस्तुत किए गए आंकड़ों के अनुसार तमिलनाडु प्रधानमंत्री तमिलनाडु प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत महिलाओं को ऋण देने की सूची में सबसे ऊपर रहा है। इसके बाद पश्चिम बंगाल और कर्नाटक का स्थान है। गाइस, 31 मार्च 2020 तक तमिलनाडु ने अट्ठावन हजार दो सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का लाभ उठाया था और पश्चिम बंगाल ने पचपन हजार दो सौ बत्तीस करोड़ रुपए का। बात करेंगे कर्नाटक ने कर्नाटक ने सैंतालीस हजार सात सौ चौदह करोड़ रुपए का लाभ उठाया था। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है, नेशनल कैंसर रजिस्ट्री प्रोग्राम 2020 के अनुसार अगले पाँच वर्षों में कैंसर के मामले में कितनी वृद्धि का अनुमान है? कैंसर के मामलों में वृद्धि का अनुमान है बारह प्रतिशत। ऑप्शन सी अपना राइट आंसर है। गाइज, इस रिपोर्ट को Indian Council of Medical Research ICMR द्वारा जारी किया गया है। इसके अनुसार 2025 तक लगभग पंद्रह लाख सत्तर हजार लोगों के कैंसर से पीड़ित होने का अनुमान है। गाइस, सबसे ज्यादा तंबाकू संबंधित कैंसर के मामले 27.2 प्रतिशत तक बढ़ जाएंगे और 2020 के अंत तक देश में 13.9 लाख कैंसर रोगी होंगे। भारत में कैंसर होने की सबसे अधिक घटनाएं उत्तर पूर्व क्षेत्र में देखी गई है। गाइस, बात करेंगे आईसीएमआर के बारे में। आईसीएमआर का जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली के अंदर और निदेशक हैं वो है doctor Shriram Bhargava. Okay guys, next question देखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में पास्कल लिसोबा का निधन हो गया, वह किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? वो थे कांगो के। ऑप्शन बी अपना राइट आंसर है। गाइस, कांगो गणराज्य के पूर्व राष्ट्रपति पास्कल लिसोबा का निधन हो गया। वह 1960 में कांगो के स्वतंत्र देश बनने के बाद कृषि मंत्री बने थे। उन्होंने उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे तक राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया था। गाइस, कांगो गणराज्य के हाई कोर्ट ने 2001 में देशद्रोह और भ्रष्टाचार के लिए पास्कल लिसोबा को 30 साल की सजा सुनाई थी, जिनका हाल फिलहाल में निधन हो गया। बात करेंगे कांगो के बारे में। कांगो गणराज्य के राष्ट्रपति वो हैं डेनिस सासो गुगेसो और प्रधानमंत्री है यहाँ के वो है क्लेमेंट मोम्बा। राजधानी है कांगो की वो है Brazzaville. Okay guys, next question देखिए। नेक्स्ट है, भारतीय ऊर्जा विनिमय आईईएक्स के एमडी और सीईओ डैश ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया है। वो दिया है राजीव श्रीवास्तव। ऑप्शन सी अपना सही आंसर है। भारतीय ऊर्जा विनिमय बोर्ड के निदेशक मंडल ने उनका इस्तीफा स्वीकार कर लिया है। वह 24 अगस्त 2020 को तत्काल प्रभाव से अपने पद से हट गए। गाइस, आईईएक्स भारतीय ऊर्जा विनिमय के बोर्ड के वर्तमान गैर कार्यकारी अध्यक्ष सत्यनारायण गोयल को कंपनी के अंतरिम एमडी और सीईओ का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। बात करेंगे भारतीय ऊर्जा विनिमय का हेडक्वार्टर के बारे में, जो नई दिल्ली के अंदर है और स्थापना हुई थी वो हुई थी 27 जून 2008 के अंदर। ओके गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है, हाल ही में पोलोमी घटक ने संन्यास लेने की घोषणा की है, वह किस खेल से जुड़ी हुई है? यह जुड़ी हुई है टेबल टेनिस से। ऑप्शन ए अपना राइट आंसर है। भारतीय टेबल टेनिस स्टार पोलोमी घटक ने हाल ही में संन्यास की घोषणा की है। गाइस, उन्होंने 2006 के राष्ट्रमंडल खेलों और 2002, 2000 से 2008 के बीच कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। वो पहली बार 16 साल की उम्र में ओलंपिक में खेली थी, जिन्होंने हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा किया।
ओके गाइस, तो ये थे आज के current affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए और आपके नॉलेज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और आई होप कि आपको ये सेशन भी अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आगे आने वाले हर नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहेगी। तो गाइस मिलते हैं current affairs के नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।